हम बात करने वाले हैं IPC का एक बहुत ही important section है जिसे कहते हैं section 351 जो धारा 351 है धारा 351 एक बहुत ही आसान सी धारा है बटकिन तो इसमें जो सब्द छिपे हुए हैं उनको आज के परिवेस में समझना काफी ज़रूरी है क्योंकि ये जो धारा है इस धारा में 351 के अंतरगत ह हमले की परिभाशा दी गई है कि हमला किसे कहते हैं इसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं assault ठीक है ऐसे सुनते होंगे आप assault कर दिया ठीक है तो हमला या assault होता क्या है actually क्या सिर्फ किसी को सब्द कह देना मातर ही assault हो जाता है हमला हो जाता है या पिर उसके लिए कुछ ऐसी संकेत या तयारी होना भी चाहिए तो ये जो 351 धारा है वो इस बात का प्राविधान करती है कि कोई भीव्यक्ति अगर कोई संकेत क्या करता है कोई संकेत या तयारी ठीक है तयारी करता है इस आसे से करता है कि वहाँ पर उपस्थित किसी भीव्यक्ति को क्या करेगा उसका अ मारने वाला ही है, तो इसको क्या कहेंगे ? ऐसी चीजह को हामला या असौल्ट के अंतरकत रखा जाएगा लेकिन यहां पर सिर्फ सब्द कह देना मात रही सिर्फ सिर्फ कोई विबिएक्ट कह रहा है कि सिर्फ हम सब्द के द्वारा आपको मारेंगे या हमला करेंगे तो यह जो है assault की इस्तिती में नहीं आता है ठीक है सिर्फ सब्दमाद जैसे की कोई G है वो ए से कहता है कि मैं तुम्हें पीटूंगा ठीक है तो इसका यह मतलब नहीं है कि वो उसे सच में पीट देगा बट उसके साथ कोई ऐसा जेस्चर वो ऐसा भी करता है ठीक है ऐसा कोई दिखावा करता है या संकेत देता है कि सच में वो कुछी छणों में हावी होने वाला है तो वो एसॉल्ट की स्थिती में रखा जाए